आमादी पार्टी के सांसत भगवंत मान के वीडियो को लेकर आज संसत के दोनों सदनों में जमकर हंगामा हुआ लोगसभा स्पीकर ने मामले को गंभीर बताया वहीं कॉंग्रेस ने भगवंत मान को जेल भीजने की मांग की इससे पहले भगवंत मान ने लोगसभा अधक्ष सुमित्रा महाजन के सामने पेशो कर अपनी सफाई भी दी दरसल भगवंत मान ने फेस्बुक पर वीडियो डाल कर संसत की सुरक्षा पर सवाल खड़े कर दिये भगवंत मान जब गुरुवार को सुबह दिल्ली में अपने घर से निकले तो उन्होंने संसत जाते समय पूरी तस्वीर फेस्बुक पर पोस्ट कर दी संसत की सुरक्षा के नियमों के हिसाब से संसत में सदस्यों को मोबाइल फोन लेकर जाने की अनुमती तो है लेकिन वो किसी तरह के रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते भगवंत मान ने संसत के सभी नियमों को ताक पर रख दिया और लोगसबा के अंदर की तस्वीरे ना सिर्फ रिकॉर्ड की बल्कि उन्हें फेस्बुक पर भी अप्लोड कर दिया जो सुरक्षा के लिहाज से बेहत संजीदा मामला है भगवंत मान ने कहा है कि वो जनता को ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि संसत में कैसे क्या होता है कैसे लोग अंदर जाते हैं और कैसे सवाल पूछा जाता है और इस मामले पर हमारी समवादाता अनामिका रत्ना ने लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन से खास बाचित की क्या भगवन मान आप से मिले त्री भगवन मान में जो मिलने दरूर आये थे उदो ने कहा भी है कि मैं माफी मांगता हूँ सबसे माफी मांगोगा लेकिन बात यह है यह पार्लमेंट की सिकुरिटी का सवाल है जो भी अभी आया है और आप जानते हो पहले भी पार्लमेंट पर अटक हो चुका है 13 हमारे सिकुरिटी के लोगों की जान उसमें गई है हमारे लिए बहुत किमती है वो तो हम बुक्तव होगी लोग हैं सभी और पार्लमेंट की सिकुरिटी है नहीं यहां के सभी मेंबर्स के लिए सब करा हुआ है तो मुझे हमारे सिकुरिटी परसन से भी जो जैस सिकुरिटी है उनको भी मैंने रिपोर्ट देने को कहा और सभी Parliament Members का जो मत था आज आपने देखा होगा हाउस में तो Parliament की Security की दृष्टी से कदम उठाने पड़ेंगे दबाव है कि उनका दबाव प्रभाव का सवाल नहीं है मगर यह जो suggestion आई है कि Committee बना के इसके पूरी inquiry हो के कुछ होना चाहिए हम सब मिलकर के इस पर सोच रहे हैं और मेरे लिए प्राइम तिंग इस पार्लिमेंटल सिप्रेश जायर तोर पर सुमित्रा महाज़न जी का कहना है कि कहीं न कहीं यह Security से जुड़ा मामला है और उनका देद दबाव है वो समय आने पर उचित फैसला लेंगी समय मैं मैडम स्पीकर को मिला भी था मैंने का मुझे अपना पक्ष रखने का मौका दीजिए मेरा मकसद कत्य संसद की सुरक्षा को खत्रे में डालना नहीं था मैं सवाल पूछने की प्रकरिया को लोगों को अवगत कराना चाहता था और मैं अनकंडिशनल इसके लिए माफी का जो एक लेटर है मैंने मैडम स्पीकर को अपने दे दिया मैंने नूटेस ऑफिस में दे दिया है उनका तो पहुंड हैंगा उसमें मैं यह लिखा है कि मैं अन जाने में मैंने संसत में जब आ रहा था शुनकाल डालने तो मैं वीडियो बना ली तो इस के लिए मैं आपसे बिना शर्ट मावी मांगता हूं मैं भी देश हे लोगतां तरके सबसे बड़े मंद्र का संवां करता हूं बैकत ही नी चाहूंगा कि इस इस लोगतंत्र के मंद्रे का अपमान हो भवेश में ऐसा ऐसी गलती ना हो इसका मैं उनको विश्वास दे लेकर अगर अगर सुरक्षा की चेंता करने हैं तो दलीतों की सुरक्षा की चेंता कीजिए